यहर मेरा एक दोस्त है जो ना आजकल अपनी कार में अपनी बंदी के साथ एक सिसे से एक जगा जाता है और साथ में एक फोटोग्राफर भी ले के जाता है और शार फोटोस खिचवा कर अपनी बंदी के साथ फोटोस पोस्ट करता है अपने इंस्टाग्राम और मैं उसे देखता हूँ और मेरी यहां यहां जलती है तो दिल पी हाथ रख कर बताने क्या तुम लोग के साथ भी ऐसा होता है अगर हाँ तो बहुत बुरे फसे हो बिटाने नमस्ते है जी मैं हूँ मैंग धर्यवान आपका अपना हैपी वाला हीलर तो जिस तरह की जैलेसी की बात मैंने अब इस कही यहां वाली वो क्या है वो एक्षिली mental bad habit है दोस्तों कैसा जैसे physical bad habits हमें होते हैं जैसे कि फिजिकल बैड हैबिट्स हमें होते हैं जैसे कि सिग्रेट पीने की सर शराब पीने की मिठा ज़ाधा कहने की शुगर खाने की, एक्सराइज ना करने की, लेजी रहोकर पड़े रहने की, वैसी ये mental bad habits में से है कि हम दूसरों के अच्छे दिनों की का compare अपने बुरे वक्स के कर रहे होते हैं, हम अपने अभी के हालातों का compare दूसरों के social media post को देख के कर रहे होते हैं, आप अच्छे से जानते हैं कि आप भी जब कोई post social media पर डालते हैं, उसे कितना filter करते हैं, कितना edit करके जालते हैं, लेकिन नहीं, आप नहीं समझते हैं जब आप दूसरों का post देखते हैं, आप यही सोचते हैं कि वून के post में जो चीज देखे रही है, वो actually वैसे ही जन्नस से आई होई है, और आप फिर बुरा फिल करने लगते हैं, लेप्रेस फिल करने लगते हैं, पर से पहले यह जानेंगे कि habit क्या होती है, habits मतलब unconscious repetition of something, जो unconsciously repeat हो रही होती है, उसे ही हम habit करते हैं, आप अपना daily routine आप चेक कर लीजे, आप कोई इसको बिना सोचे समझे, रोज जो कर रहे हो, चेक करने के बिता हैं, तो आज हम पीन तरह के mental habits की बात करेंगे जिसके बारे में हर इनसान को सोचना जरूरी है, अगर आप successful होना चाहते हैं लाइप में किसी भी field में, किसी भी तरीके से आप happiness को चाहते हैं आप अपनी life में peaceful life चाहते हैं तो आप ये तीन तरह की mental habits को develop करने ही होंगी पहला, सबसे खतरनाक mental bad habits ये है कि हम हमेशा दूसरे से अपने आपको compare करते हैं और compare का मतलब ये हो रहा है कि दूसरे के अच्छे बक्त से अपने बुरे वक्त को compare कर रहे होते हैं किसी के इस्टागराम के post को देखे, किसी के facebook को पोस्ट को देखकर हम compare करते हैं यार हम क्यों वैसा नहीं कर रहे हैं हम क्यों महंगी गाड़ी नहीं करिद रहे हैं हम क्यों उस तरह के जगों पर गुमने नहीं जा रहे हैं हम क्यों उस तरह के खाना नहीं खा रहे हैं हम क्यों उस तरह की बंदी या बंदे के साथ नहीं खुम रहे हैं हम क्यों उस तरह के relationship में नहीं है और हमें लगता है कि इस तरह का विचार करना इस तरह का सोच रखना ये हमारे लिए गुड है क्योंकि बहुत लोग ये कहते हैं कि अगर ऐसा सोचेंग ये नी तो ऐसा करेंगी क्यों भीये देखो यहाँ पे सोच में गड़बड़ी हो रही है अगर आप लॉव एट्रक्शन को भी फॉलो करते हैं तो यहाँ पे सोच में गड़बड़ी हो रही है आप उसको देख के बुरा फिल कर रहे हैं जबकि लॉव एट्रक्शन में सबसे पहली बात यह है कि किसी चीज उसको सोच कि Кिसी चीज को देख के उसके बारे में अच्छा फिल करना है किCL में मुए में रखा फो खुर लिया ये ना बहुत easy है उसके लिए बिल्कुल वैसा जैसे ice cream खाना हमारे लिए बहुत easy है, tasty है कि ice cream लिया, मूँ में रखा वो खुर लिया, unhealthy है लेकिन और कोई healthy चीज़ को चबाना पड़ता है, मैनत करनी पड़ती है taste भी अच्छा नहीं होता है यह होता है, healthy चीज़ों का taste अच्छा नहीं होता है यह ना तो ऐसे ही ये खराब आज़तों को हमारे अंदर से निकाल के फिखना हो सबको दूसरा, इसी से आगे का कि जब हम किसी और के बारे में सोच रहे हैं जब ही किसी के अच्छे time के बारे में सोच रहे हैं अच्छी lifestyle के बारे में सोच रहे हैं तो सबसे आसाम तरीके स tapa हमारा दिमाग कैसा behave करता है या उसकी तरह ہو जा मजाग है उसकी तरह हो जा विख्यों उसने क्या struggle किया है उसने कितनी मेहनत किया उसने कितना चीज साहा है उसने कितनी study की है ये नहीं देखना है बस उसकी तरह हो जाओ और जब उसकी तरह नहीं हो पा रहे हैं तो depression आ रहे हैं, anxiety आ रहे हैं हम महनत कर रहे हैं किसी भी direction में महनत कर रहे हैं हमको पता नहीं हमें क्या करना है लेकिन उसकी तरह होना है, उस film star की तरह होना है, उस celebrity की तरह होना है, उस Instagram में दिखने वाले उस बंदे की तरह होना है, उस बंदी की तरह होना है, स्टॉप में दिखने वाले उस star की तरह होना है, राइट जा रहा हूँ, सही जा रहा होना, और अगर जब ये चीज़ें नही से घरवालों से लड़ाई कर रहें कि मेरे पास यह नहीं है यह से जूते चाहिए मुझे ऐसा इस बार चाहिए एसी कार शहुआ चाहिए ऐसी और आगे बारगण रहें मुझे इस तरह की दखने वाली बंदी अच्छी इतनी खुबसूरत लड़की चाहिए और अब नहीं मिल रहे हैं तो उसके साथ कलिश कर रहे हैं psychology में इस second number वाले का नाम दिया गया है thought of judgment हम हमेंशे judgmental रहते हैं हम किसी के अच्छे और बुरे को देखते हैं तुरांट judgment ले ले लेते हैं और फिर सोचते हैं इसकी तरह बनना है या इसकी तरह नहीं बनना है हम महनत करते हुए लोगों को देखके कभी यह नहीं सोचते हमें इसकी तरह बनना है हम result पाचुके हुए लोगों को देखके यह सोचते हमें इसकी तरह बनना है वहने से जी चुराते हैं success को पाने की कोशिश करते हैं success को पाने की कोशिश करना गलत नहीं है बिल्कुल सही है, लेकि success को पाने को ही लेके सोचते हैं, महनत के बारे में नहीं सोचते हैं तीसरा सबसे खतरनाक mental bad habit है कि हम दुनिया के बारे में सोचते हैं हाँ, बिटा ऐसा वाला नहीं, दुनिया के बारे में अच्छा सोचते हैं, ना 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 हप Politics ne सब्ोड एक दुनिया हमारे सांघных हमने में किया हमने बहुत में इनद की और हम चाहते हैं कि... हम यह वैसा सक्सेश मिलें जो हम सोचके रखें हैं । आगा अगर वह नोक्ता है क्युक्त उमरें साथ होगा तो इस तरह के थोड अगर बार-बार दिमाग में चले कि यार मेरी किस्मत खराब रहती है मेरा कुछ नहीं हो सकता मैं जो भी करता हूं खराब हो जाता है क्या लगता ये दिमाग में दवाए की तरह काम करेगा है जहर की तरह कि लिए यह टॉक्सिक है फिजिकल मसल्स को डवलब करने के लिए हमें जिम जाना होता है वरकाउट करना होता है, युगा करना होता है अच्छी फिजिकल हैबिट बना के रखनी होती है अच्छा डाइट लेना होता है वैसे ही mentally strong होने के लिए हमें अच्छे thoughts की practice करनी होती है gratitude की practice करनी होती है अच्छे datas, अच्छे medias consume करनी होती है books, अच्छे books पढ़ने होते है YouTube में, social media में अच्छे videos लिखने होते है like this video सुबह उठते ही आप सबसे पहला काम क्या करते हैं affirmation से यह सब वो तो ठीक बात है लेकि सबसे पहला काम क्या करते हैं अगर कुछ नहीं करते हैं अगर mobile भी check करते हैं तो सबसे पहले YouTube में चाहिए किसी भी अच्छे speaker का motivation लड़ video निका लिए देखिए अच्छे videos को search कीजिए जिससे आपको benefit मिल सकता है आपके career में आपकी life में आपको benefit मिल सकता है उस तरह की विचारों किसे भरे वे thoughts को पढ़िए अच्छे quads पढ़िए शुरू के उड़ते ही आदे गंटे का जो time होता है सबसे golden period होता है जिसमें आपको यह करना चाहिए मेरी राह है कि सोने से पहले और उठने के बाद दोनो time अगर आप यह करते हैं तो mental diet plan आपका अच्छा हो जाएगा mental health अच्छी होनी शुरू हो जाएगी क्योंकि सुबह उठते ही जो आदे गंटे में जो सबसे पहले thoughts हमारे होते हैं झावस्ते हैं झावस्ते हैं